मुझा प्रानी उद्धार केंटर बंतारा गुझा तो जामनोगरत निर्मान कोड़ा हुसे विसर हर्पब रिहोट बोईनप्रानी उद्धार केंटर जाग नाम दिया हुसे बंतारा बोईनप्रानी खिवार बावे आरंफो कोड़ा हुसे नौट फो प्रोफी प्रोजेक्ट द्विप्रा अर्भुए हजर एकर भुमीत निर्मान कोड़ा हुसे एए बंतारा हिर्खोक उध्धार केंटर जो तासे सोई सर्जरी सेंटर रुगीर कुठा एम राइज जांतर और सीटी स्केनर बेबस्था बंतारा उध्धार केंटर तासे रोबोतिक चार्जरी जांतर अरुगोबे होना केंट्रों एप और जंतों धरकड़ा हुए से पोसीस हजर अरो ओधिक पॉइंड प्रानिक बंतारा हंदरभट आग प्रहाईसू अनन्त अम्बानिर खुई टे नियूज एटीन और जेस्टो हंगबातिक रुबिका लियाकतर एक आसुटिया हाइखाद कार अमस्कार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आप नियूज एटीन लिया देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूँ रुबिका लियाकत अगर मैं आपसे कहूं कि मैं दुनिया के सबसे बड़े रेस्क्यू और रिहाबिलिटेशन सेंटर में खड़ी हूँ तो आपकी जह सबसे बड़ा रेस्क्यू सेंटर है शेल्टर है नाम है उसका वंतारा और उस वंतारा के दिल में धड़कता है वो दिमाग वो चहरा जो आज हर किसी के जहन में समाया हुआ हुआ है दीरूबाई अमबानी के पोते मुकेश और नीटा अमबानी के बेटे अनंत अमबानी को बहुत-बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए बाचीत करने के लिए सबसे पहले तो इस खूप सूरत प्रोजेक्क के लिए आपको ढेर सारी बढ़ाया यह आप जानवर का और अलग-अलग जीव जन्तू का सेवा कैसे करें तो बच्पन से ही मेरे घर में माता जी मेरे से पहले जब वो छोटे थे उन्होंने 20-25 कुट्तों को पाला था घर पे और मुंबई के लिए वो तो बहुत बड़ी बात होती है 20-25 कुट्ते घर पे फ्लैट में आदमी को बहुत सारा पुन्य प्राप्ट करा सकता है तो इस विचार से हमने ये काम पच्पन से चालू कि पच्पन में हमने डोमेस्टिकेटेड एनिमल जो पालतू जानवर है गाय, भैस, बकरी, मुर्गिया, खरगोश, जो सूर, सब से हमने चालू की थी मुंबई में, क करजत में सो एकर में हमने उस समय एक लाख पालतु जानवर का चालू किया था फिर हम सोचे जामनगर कैसे आना हुआ मतलब आप किया रहे हैं करजत में थे मुंबई में सब कुछ आपके पास था मा ने बचपन से एक एक पूरा बेज बना कर रखा था अनन्त अम्बानी जाम जामनगर में दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइनरी बना है पिता जी ने उस अपना साकार की दादा जी की पिता जी ने यहां खुद जामनगर में दस से बारा साल रहकर यह रिफाइनरी बनाए जो दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइनरी है अब यहां न्यू एनरजी का अभी एक बहुत बड़ा कॉंप्लेक्स बनने जा रहा है जानवरों के लिए इसके लिए सोचा माता जी ने मेरे माता जी ने जामनगर में हजार एकर पर एक जंगल खड़ा कर दिया आप तो एरपोर्ट से आये होगे तो आजू-बाजू में आपने देखा होगा कि पूरा ब समगनगर कहूं तो वह से बसे माता जी ने पूरा माता जी ने तो यहां पूरा एक टाउंशिप बनाया हमारे जो कुछाओं नको रहने के लिए एसरे सॉटनूश्प बनाया है जैसे अगर आप जाओए तो आपको लगे आप कैलफोनिया में कालो तो देखिए हुगे थौ प्रेचर जो है वो गिंपर कि एक अभर मैंने कुछ लोगों से बात कि एह उन्होंने कहा है अभर लेगाली पर ऐस दिए लुगाम हमने ५टल यह थिए साड़े आट करोड जाड लगाया है माता जी और पिता जी ने साड़े आठ कर रिफाइनरी तो ही पर साथ साथ में यहां दुनिया का सबसे बड़ा आम का बगीचा भी बनाया गया है वो जो तस्वीर हमने देखी थी कॉंडुलीजा ब्राइस के हाथ में एक बास्किट था उसमें केसर के आम थे और कहा गया था कि वो धीरूबाई अमवानी के बाग से आए हैं लेकिन अनन्त अमवानी ने ये कब सोचा कि यहां पर तो जब मेरे पापा हमें हमेशा जंगल ले जाते थे रंथमबोर गीर, बांदवगड काजी रंगा, पेंच हम सब बच्पन में जंगल पापा खाली एक एक ही समय है पापा हमें चुटिया में लेके जाते थे वो जंगल होता था, हम और कहां चुटिया जाते ही नहीं थे जंगल तो हमें वाइड लाइफ सब बहुत प्रेम था फिर जैसे जैसे में में बड़ा होते गया और में समझता गया मैंने सोचा कि वाइड लाइफ के लिए कुछ काम किया जाना चाहिए मैं मेक्सिको गया मेक्सिको में तो सरकिस अभी भी अलाउट थे, मेक्सिको में ऐसे थे कि शेर के लिए खाना नहीं था और शेर भूके मर रहे थे मैं सोचा कि हमें कुछ करना चाहिए भारत में रोड एक्सिदेंट से तेंदुआ गिर जाता है रोड एक्सिदेंट से कभी कभी टाइगर जो बाग है उसको चोट पूट जाती है भालू जो रीच जो रीच होता है उसे भी कभी-कभी बहुत दिकत में आजाती गभी एक्सिदेंट हो जाता है कभी कुवा में गिर जाता है कभी तो गैंसर हो जाता है तो हमें उसको चुचे कि वाइड लाइफ के लिए पशू के लिए जो साधारन पशू है जो farm animals जिसे हम कहते हैं, उसके लिए तो बहुत सारे लोग काम करते हैं, wildlife के लिए बहुत कम लोग हैं, इसलिए wildlife के लिए कछ करने का सोचा। तो जिब Anand Ambani के मन में ये विचार आया, तो वो पहला शक्स कौन था, जिसे आपने जाकर ये बताया कि मैं ऐसा कुछ करना चाहता हूँ, और उसका reaction क्या था। ममी थे, ममी को में बताया, ममी ने पहले बहार कि इसलिए आपको टीम ज़रूर, अकिले आप नहीं कर सकते हो, तो आप एक टीम खड़ा करिए, पापा के पास गया, तो पापा ने बोला कि अगर करना है, तो दुनिया का सबसे अच्छा करिए, करना है, तो जो भी करना है, आपने तो पुरा घुमाई होगा, अभी तो मैं दुनिया का अच्छा बोले कि अभी तो आप खाली 10 या 35 फिसीदी ही खतम हुआ है, बहुत समय लगे, और मुझे अपने दर्शकों को अगर, अनन जी ये बात अगर मैंने नहीं बताई तो ये नाइंसाफी होगी, पिछले साथ घंटे से अनन तंबानी हमारे साथ है, हम पूरे इलाके में घूम रहे हैं, इनफाक्ट अभी तो हमने अनन जी खुद बता रहे हैं कि 40% ही घूमा है, कितना बड़ा ये इलाका है, यहां कितने आप जानवर लेकर आए हैं, कितनों को बचा है आपने, अभी तक हमने य हाई हजार एकर में है, बनाया है rescue center, यहां का hospital जो है, इसमें 6 surgery centers है, inpatient ward है, outpatient ward है, MRI machine है, जो मेरे हिसाब से इंडिया में एक ही है, CT scan है, जानवरों के लिए, robotic surgery machines है, lab है, जिसमें 100 से जादा वेजनानिक काम करते हैं, और laboratory specialist भी यहां काम करते हैं, मतलब वो सुवधाएं ऐ इसी है कि आप किसी शांदार 5 star, जो human beings के hospital होते हैं, वो भी कम पढ़ जाएंगे, मैं सच बता रही हूं, इतनी शांदार यहां पर सुवधा है, लेकिन कितने जंगली जानवरों को आपने rescue किया है, अब तक हमने यहां 25,000 से जादा जादा जंगली जानवरों को rescue किया गया और हमें बहुत सारे जामरों का ज्यान भी रखा गया है, हम यहां से teams पूरे भारत में, सब जगा भिजवाएं, जूज में भिजवाएं, forest department का बहुत सारे अलग-अलग forest department का हमने मदद की, उन्होंने भी हमें बहुत support किया, और मैं देश के हर एक forest अधिकारी, उनके करमच उनका शौक वो बहुत अलेदा होता है, मतलब किसी को कार रेसिंग पसंद है, किसी को अलग-अलग destination पर जाकर अपना सब कुछ बसाना पसंद है, आप जामनगर आगए, मैं जामनगर में ही, आप लोगों के साथ कम और जानवरों के rescue है, मैं जान जानवरी है, मैं जानवर क हर दिन, दो गंटा, जानवरों के लिए मैं काम करता हूँ, और मैं यही सोचता हूँ कि मैं कितने जानवर को दिन में बचा सकता हूँ, मैं सोचता हूँ, आज कितना का मैंने भला किया, और मैं कितने का भला कर सकता हूँ, और इससे मुझे अच्छे सी नीन आ जाती है, तो और जो मेरे दोस्त है वो भी जानवर प्रेमी है और मेरी जो अभी होने वाली पत्नी रादिका आपको बहुत सारी मुबारक बात सबसे पहले तो और आप तो शादी भी जामनगर में ही कर रहे हैं पूरी दुनिया को आप यहां पर इकठा कर रहे हैं यहां मेरे दादी जामनगर के हैं मेरे दादी जामनगर के रवासी है और मेरे शादी यह उसलिए कर रहा हूं यह हमारी हम गुजरात के हे है bhaasry Sounds बी तो प्रृवेडिंग यह हो रहा है शादी मुंबई ब्री वेडिन यह होगा अर्य हमारा घर है और हम यहां घर में झाली धर्मपतनी आपके इस प्रोजेक्ट को कितना सराती हैं कितना उनका योगदान है वो क्या कहती है वो भी एक बहुत बड़े जानवर प्रेमी है और कभी यह नहीं बुलती है कि आप कि बहुत समय में पास समय नहीं बचता है काम के बाद मैं इस पर लगा रहता हूं तो वो खुद पशुवेट से बात कर लेते हैं वो खुद हमारे जो ट्रस्ट के मैनेजर्स हैं उनसे बात करके फीडबैक लेते हैं और वो खुद कोई-कोई हाती है जो उनको आवाज से पैचानते हैं हमने बहुत सारे हाती रेस्क्यू की है साथ में और बहुत सारे हाती तारह दिल्टर मांजा से कड जाते थे तो ममी जब रहा हूँ छोटे हुँ हमें छूड़ पर इनवार बाज बे कँमानों और जनیا दूजा वहाँ नियूक्जार किया और दूजब हूं तो काम होता रहेगा दुनिया चलती रहेगी पर जानवर के लिए हम यह एक हमें प्रेरना मिलती है सब मम्मी से और सबसे कि हम जानवर के और काम करें यह तो आपको मैं अभी भी बोला जा आप देखा यह तो खाली एक छोटी सी जहाकी है मतलब एक तो हमने आपने जो गजराज और देखिए साक्षात गनेश जी जो है उनकी मूर्ती आपने यहां पर स्थापत की हुई है सैक्डो हाती जो है आपने रेस्क्यू किये हैं आप अलग-अलग इलाकों से रेस्क्यू करके वाइल्ड कैट्स को भी लेकर आए हैं इन फा के लिए बहुत बड़ा एक प्रेरना है प्रधान मंत्री ने जो भारत के लिए किया है और जो वाइड लाइफ के विशे में किया है मैं मानता हूं कि उन्होंने एक बहुत बड़ी काम किया है कि चीता प्रोजेक्ट को सफल किया प्रोजेक्ट लायन जो गीर में है जो इत् वात बड़ी सोच रखते हैं, हम भी जितना हमारे से होसता है, हम जानवर के लिए करते हैं. और उनका जो उनसे जो प्रेजना मिलती है, वो अलगी महसूस होता है, इक अलगी पावर आ जाता है कि हम और कुछ करें. जबी हम उनको टीवी पर सुनते कि प्रजेक्ट लाइन जब चीता आए तो बहुत खुशी हो तब आपने रिलेट किया था इस बात से बिल्कुल यह थो हमारे सपना साकार हुआ हमारे चीते जो भारत से चले गए थे जो भारत से एक्टम एक्स्टिंक्ट हो गए थे उनको वापस लाना बहुत बड़ी बात है तो यह जो उन्हों ने किया यह एक बहुत अबले तारीफ बात अनंत अमानी का पैशन पूरे देश को समझ में आ गया है लेकिन इस पैशन को क्या और आप पर देंगे को और इसका कोई मुकाम है या जामनगर तक यह सीमित रहे हम जामनगर में एक ऐसे केंद्र बनाना चाहते है कि हम कपैसिटी बिल्डिंग यहां से करे हम यहां से जितने भी हमारे वे जो पशुवेद है उनको हम पूरे भारत में भेज़ें यहां सिखा कर कि भारत में ऐसे हमारा यह मकसद रहेगा एक भी इंडेंजर जानवर बिमारी से ना मरे कैप्टिविटी में और जितना हो सके उतना हम दुसरे को मदद करे कापैसिटी बिल्डिंग करे भारत में भारत इसमें एक लीडिंग स्टैटिजिस्ट बने और भारत में हम चालू करें कि वाइड लाइफ कैसा इसमें बून-बून से सागर बनता है तो हम यह चाते कि जामनगर एक ऐसा हॉस्पिटल लाव अपने देखा ऐसे बने कि जहां हो गया और रेस्क्व सेंटर हॉस्पि जाहेंगे कि ऐसे लाखों अनन्त पैदा हों हिंदुस्तान में लेकिन उसके लिए आपको इंस्पायर करना भी जरूरी है तो एक आम आदमी जो यह जानना चाहता है देखना चाहता है कि आपने किस तरीके की फैसिलिटी बनाई है वो आ सकता है यहां पर जी बिलकुल अब प्राणी संग्रालय ने यह प्राणी सेवालय है तो हम यहां लोगों को यहां उनको एक अलग प्रेर्णा से भावक होकर कुछ जामर के लिए करने जरूर बुलाएगे और हम ऐसे भी सोच रहे हैं कि हम कॉलेजेस और स्कूल के बच्चे के लिए एक एडुकेशन हब यहां अनिशा से इस बाद पर फक्र करता है कि वसुदेव कुटुम्मकम के प्रिंसिपल में यकीन रखता है आपने जानवरों के लिए भी इनफाक्ट जामनगर को एक वसुदेव कुटुम्मकम का हब बना दिया है अगर यह कहूं मैं तो गलत नहीं होगा सनाथम ने मुझे बहुत प्रेणा दी आप अगर देखोगे तो हमारे बहुत रेलिजिस हैं जी भगवान जो भी है भगवान के कारण हम सब है श्री कृष्ण कहते थे हाती घोडा पाल की जै कनिया लाल की और श्री कृष्ण के सबसे प्यारे होते थे गाई हाती घोडा औ हर एक का प्रियो भी जानवर हो चैसरस्वती मौरपंक और मोर चैसरस्वती में सनाथम से यह एक मुझे सीख मिली है कि हर एक जान एक है मनुष्य हो या पक्षि हो या एक जानवर हो या हति हो कुछ निए पर सेवा करने का मौकर बहुत कम लोगों को मिलता है तो मैं भगव देखेवान का बहुत आभार हूँ कि भगवान में भया मुझे ऐसे जाणवरों के सेवा करने का मौका दी और यह तो मेरे लिए जानवरों के सेवा करने मौका दी जाफ ट से लफ दी आज़शनव से जान्वरों के डहां ट लूब हमेशा से बेड़ीयों में रहे हैं उनको आजाद किया हैं उनको आगे बढ़ाया है उसके लिए आपको खूब सारी शुबकामनाह और अपना खयाल रखिएगा और उन तमाम जार्वरू का जो हमेशा से परिशान रहे हैं बहुत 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 दिनेवाद़ बहुत बहुत हुआ है है अर्यासल बंतारा बंतारा हुषे अनन्तंबानी खोपुन अर्हे होपुनोंग एनेट होने एनेद होनार ता रूप दिले अनान ताम बानी है। एक बान्तारा जोथ बहुँ जिवाज अन्तु आसे और ये हजार बिजार जिवाज अन्तु के नेद होने कोई से जे हंगराहलो नहाए। एक बान्तारा जाए।